अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाएँगे चॉकलेट mud cake. तो ये एक डिटेल recipe है, आप बिल्कुल मिस ना करें। तो ये mud cake बहुत ही इजी और सुपर डुपर टेस्टी cake है। तो आप सारे टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करेंगे तो आपका भी ये cake बिल्कुल सेम टू सेम बन जाएगा और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये cake बनकर तैयार होने वाला है। और इस क्रिसमस आप इस cake को ज़रूर ट्राई करें। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट सा cake बना है। ये देखिए, हर एक लेयर में आपको चॉकलेट नज़र आएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन अंडे। तो आपको पूरे पूरे तीन अंडे लेने हैं, एग वाइट या एग का येलो पार्ट नहीं लेना है। इस तरह से तीनों अंडों को मैंने एक बाउल में रख लिया है। अब आप हैंड विस्कर या फिर इलेक्ट्रॉनिक ब्लेंडर से इसे बीट कर लें अच्छे से। और फिर इसमें जाएगा one cup powder sugar, but थोड़ा थोड़ा करके इसमें शुगर डालते रहेंगे और इसको हम मिक्स करते रहेंगे। तो आपको शुगर पाउडर बैचेस में डालना है और इस तरह से मिक्स करते जाना है। तो पाउडर शुगर आप घर में नॉर्मल जो शुगर होती है उसको पीस कर उसका पाउडर शुगर बना सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ी थोड़ी सी मैं शुगर इसमें अंडों में ऐड करती जा रही हूँ और मिक्स करती जा रही हूँ। तो इस तरह से जब एकदम झाग सा बनने लगेगा, एकदम क्रीमी सा इसका टेक्सचर आ जाएगा, तब हमें बीट करना बंद कर देना है। तो ये देखिए मुश्किल से आपको एक से दो मिनट बस लगेंगे और फटाफट ये हमारा मिक्स हो जाएगा। तो एकदम फ्लफी सा इसका टेक्सचर हो चुका है। तो अब मैं इसको बीट करना बंद कर रही हूँ और ये तैयार हो चुका है। तो अब एक बाउल लेंगे और उसमें हम डालेंगे वन कप यानी वन थर्टी ग्राम प्लेन फ्लावर और उसमें जाएगा फिर वन फोर्थ कप यानी थर्टी ग्राम कोको पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून जाएगा बेकिंग सोडा का और हाफ टी स्पून जाएगा बेकिंग पाउडर का। इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम छान लेंगे। हमेशा cake बनाते वक्त हमें छान के ही ड्राई इंग्रेडिएंट्स को लेना चाहिए और इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे और एक बार फिर से छान लेंगे। तो छानने के बाद हम इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ड्राई ही। और ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है cake का मिक्सचर। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना जो एग और चीनी का हमने मिक्सचर तैयार किया है एकदम क्रीमी सा, उसको ऐड कर देंगे और इस तरह से फोल्ड करते हुए मिक्स करेंगे।
तो इस तरह से एक ही डायरेक्शन में इसे फोल्ड करते हुए हम मिक्स कर लेंगे और फिर वन फोर्थ कप इसमें यानी थर्टी एम एल लगभग जाएगा रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ मिल्क, यानी फ्रिज का निकला हुआ एकदम से ना डालें और ना ही गुनगुना। फ्रिज से निकाल कर आप बाहर रख दें, जब वो रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो उसको इसमें मिक्स कर लें। और फिर जाएगा हाफ कप रिफाइंड ऑयल। आप किसी भी ब्रांड का रिफाइंड ऑयल ऐड कर सकते हैं। वन टीस्पून वेनिला एसेंस। तो सरसों का तेल छोड़कर आप कोई भी रिफाइंड ऑयल इसमें ऐड कर सकते हैं। और ऑयल डालने के बाद आप इसकी शाइन चेक कर सकते हैं कितनी ज़्यादा ये सिल्की और स्मूथ सा हो चुका है। तो अब ये अच्छे से मिक्स भी हो चुका है हमारा। तो इसको रख देते हैं साइड में और आगे का प्रोसेस हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम फाइव मिनट्स के लिए एक कढ़ाई को प्री हीटेड होने को छोड़ देंगे और एक कुकर में एक बटर पेपर लगाकर उसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो आपको पहले इतना काम कर लेना है। इस तरह से अच्छे से ग्रीस कर लें ताकि cake निकालने में कोई दिक्कत ना आए। और फिर सारे मिक्सचर को इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से आपको सारा मिक्सचर इस कुकर में ऐड कर देना है। और अच्छे से ग्रीस किया है हमने तो ये बिल्कुल ईजिली निकल आएगा आपका cake. और फिर इसे दो से तीन बार टैप कर लेंगे ताकि एयर बबल्स ना रहे। और प्री हीटेड कढ़ाई में हम इसको प्लेस कर देंगे और लिड और विसल को रिमूव कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से लिड हटा देंगे और विसल हटाकर इसको हम बंद कर देंगे अच्छे से। इस तरह से कुकर को अच्छे से बंद करेंगे और लो फ्लेम पर 40 मिनट के लिए इसे बेक होने को छोड़ देंगे। दूसरे साइड पर एक कप चिल्ड क्रीम लेंगे, व्हिप्ड क्रीम, ये मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाती है। और लो टू हाई स्पीड में इसे बीट करना शुरू करेंगे और स्टिफ पीक होने तक इसे बीट करेंगे। तो अगर आप हैंड विस्कर का यूज़ करना चाहते हैं तो उससे भी ये आसानी से हो जाएगी। और फिर मैंने दो चम्मच लगभग चॉकलेट सॉस इसमें ऐड किया है। चॉकलेट सॉस भी मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाता है। आप चाहें तो चॉकलेट को, डार्क चॉकलेट को मेल्ट करके भी इसका यूज़ कर सकते हैं इसमें। और आप देखेंगे कुछ ही मिनट्स में स्टिफ पीक हमारे बन चुकी है, यानी क्रीम अच्छे से हमारी बन चुकी है, रेडी हो चुकी है। तो अब हम स्टॉप करेंगे अपनी इस मशीन को चलाना। और आप अभी देखेंगे स्टिफ पीक का मतलब होता है कि क्रीम जिस पोजीशन में भी हो नीचे ना गिरे जब हम स्पून में उसे लें। तो ये देखिए, कितनी ज़्यादा फ्लफ़ी सी ये क्रीम बनकर हमारी तैयार हुई है। और ये देखिए, बिल्कुल रेडी है cake पर लगने के लिए। और अब हम देख लेंगे कि हमारा cake रेडी हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हैं cake पूरा परफेक्टली रेडी हो चुका है, बट फिर भी टूथपिक डालेंगे और टूथपिक अगर क्लीन निकलती है तो cake बेक हो चुका है, और अगर थोड़ी सी स्टिकी सी निकलती है तो 10-5 मिनट हम इसे और बेक कर लेंगे। बट यहाँ पर हमारा cake तैयार है। और यहाँ पर मैंने homemade टर्निंग टेबल बनाया है और इसके ऊपर अपना cake रखा है और ऊपर का ये सरफेस थोड़ा सा मैं हटा दूंगी इस तरह से। तो अब इस cake को मैं थ्री पार्ट्स में कट करने वाली हूँ और एक बड़े से नाइफ से ये देखिए मैंने कट किया। cake कितना ज़्यादा जालीदार और स्पॉन्जी बना है, आपको देखकर ही नज़र आ रहा होगा। और बहुत ही टेस्टी cake कुकर में बना है हमारा। तो बिना अवन हम बहुत ईजिली घर पर cake तैयार कर सकते हैं। ये हमारा बेसिक cake तैयार हो चुका है, स्पॉन्ज cake. और अब बारी आती है इसको mud cake में कन्वर्ट करने की। तो सबसे पहले जो मैंने क्रीम बनाई थी मैं उसको थोड़ा सा इस प्लेट पर स्प्रेड कर लूँगी ताकि जो बेस है वो अच्छे से स्टिक हो जाए इसमें। और बेस अच्छे से स्टिक हो चुका है। अब शुगर सिरप इसमें लगाएंगे, चीनी और पानी का घोल, और इसको अच्छे से लगाएंगे ताकि cake थोड़ा सा मीठा हो जाए हमारा। और और ये देखिए क्रीम इस तरह से आप लगाएं टर्निंग टेबल को घुमाते हुए। तो अगर आपके पास टर्निंग टेबल अभी नहीं है फ़िलहाल तो आप ये देसी जुगाड़ बना सकते हैं। एक बाउल रखें, फिर एक पलट कर प्लेट रखें और उसको इस तरह से घुमाएंगे तो टर्निंग टेबल में ये कन्वर्ट हो जाएगी। और अब सारी लेयर्स पर हमने सेम प्रोसेस किया है, शुगर सिरप लगाया है और क्रीम लगाई है और इसको हम अच्छे से कवर कर लेंगे। और इस तरह से आप cake को क्लीन कर लें। उसके साइड्स में भी हमें क्रीम लगानी है। आ, पूरे cake को हमें इस क्रीम से कवर करना है। तो इस तरह से, और एक स्क्रैपर की हेल्प से हम इस cake को क्लीन करेंगे, बिल्कुल अच्छे से क्रीम को स्प्रेड करेंगे इस पे। तो ये देखिए, ये cake देखने में जितना अमेजिंग लग रहा है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही सिंपल है और बहुत ही यूनिक cake है। और बस इसी cake की क्रीम से हम इस पर कुछ बेसिक से फ्लावर्स बना देंगे। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी का डेकोरेशन कर सकते हैं, जैसा चाहें आप, बट मैंने इसमें बिल्कुल सिंपल डेकोरेशन किया था। और ये देखिए, यहाँ पर एक हम बेल सी बना देंगे सिंपल सी, ताकि cake हमारा बिल्कुल साफ सुथरा सा नज़र आए।
क्लीन सा नज़र आए। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल mud cake ऐसा लग रहा है कि मिट्टी से बना हुआ ये cake है। कोई यकीन नहीं करेगा कि ये आपने क्रीम से बनाया है। और फिर इस पर मैंने चॉकलेट सिरप ऐड करा है, इससे बहुत ही खूबसूरत लुक आएगा cake का हमारे। तो ये देखिए इस पे मैंने चॉकलेट सिरप डाल दिया और आधे घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख दिया था और आधे घंटे के बाद मैंने cake को कट किया है। तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अमेजिंग टेस्ट में cake तैयार हुआ है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.